April का महीना खत्म होते होते देश भर में भीषण गर्मी का प्रकोप दिखने लगा है। कुछ राज्यों में तो तापमान अभी से ही 45 डिग्री के पार पहुँच चुका है। आपको जानकर हैरानी होगी कि इतनी भीषण गर्मी के चलते कंक्रीट की सड़क पर अंडा तक उबाला जा सकता है। लोग तो कह रहे हैं कि अगर अप्रैल में ये हाल है तो मई और जून के महीने में चुभती जलती गर्मी और लू के चलते मुसीबत और ज्यादा बढ़ने वाली है। लेकिन भारत में इस हीट वेव के पीछे मुख्य कारण क्या है? आखिर साल दर साल भारत में गर्मी क्यों बढ़ती जा रही है? भारत के कुछ हिस्सों में अप्रैल में Heatwave Alert मिल रहा है। कई लोग इसके लिए जलवायु परिवर्तन और ग्लोबल वार्मिंग को दोष दे रहे हैं, जो कि एक हद तक सही भी है। लेकिन गर्मी के लिए सिर्फ ग्लोबल वार्मिंग को दोष नहीं दिया जा सकता, बल्कि इसके पीछे चार बड़ी वजह हैं। पहली वजह, इस बार गर्मी मार्च के महीने में ही शुरू हो गई थी, क्योंकि सामान्य तौर पर मार्च के महीने में बनने वाला एंटी साइक्लोन इस बार एक महीने जल्दी बना, जिसके चलते थार रेगिस्तान और पाकिस्तान से गर्म हवाएँ आनी शुरू हो गईं और इसकी वजह से राजस्थान, दिल्ली, यूपी समेत कई राज्यों में तापमान सामान्य से ज्यादा हो गया। दूसरा कारण, सर्दी खत्म होने के बाद आमतौर पर कई क्षेत्रों में बारिश होती है, लेकिन ऐसा इस साल नहीं हुआ। तीसरी वजह, देश के कई हिस्सों में भीषण गर्मी पड़ने के बाद भी बारिश नहीं हुई, जिसके चलते लू और गर्म हवाओं का सिलसिला अब भी जारी है। कोयला, तेल उत्पाद और गैसों का ज्यादा इस्तेमाल भी इस गर्मी के लिए जिम्मेदार है। लेकिन गर्मी का चौथा कारण है खुद इंसान। आज भारत के ज्यादातर शहरों का स्वरूप पूरी तरह बदल चुका है। विकास के नाम पर पेड़ काटे जा रहे हैं, ऊँची और लंबी इमारतों की संख्या दिनों दिन बढ़ती जा रही है, सड़कों पर गाड़ियों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है, शहरों की हरियाली में दिन ब दिन कमी आती जा रही है, पक्की सड़कों का निर्माण हो रहा है, घरों में एसी का इस्तेमाल ज्यादा हो रहा है और यही वजह है कि इन शहरों में तापमान लगातार बढ़ता ही जा रहा है। इसलिए ऐसे शहरों को आजकल अर्बन हीट आइलैंड कहते हैं। यानी अगर आप ऐसे शहर में रहते हैं जहाँ की आबादी कम है, हरियाली ज्यादा है, आसपास कोई तालाब या पानी का दूसरा स्रोत है, तो आपका शहर उन शहरों की तुलना में ज्यादा ठंडा होगा जहाँ ये सब कुछ काफी सीमित है। इसलिए इस गर्मी के लिए सिर्फ जलवायु परिवर्तन को जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता है, बल्कि इसके पीछे विकास एक बड़ी वजह है, जिसके चलते आज आप लू के थपेड़े सहने को मजबूर हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वहीं तमाम बाकी खबरों के लिए देखते रहें न्यूज़ नेशन।